साथियों, आप सभी का इस प्लेटफॉर्म पर स्वागत है। जैसा आप सभी को पता है कि 11 फरवरी 2024 को जो है आर ओ ए आर ओ दो हज़ार तेईस की जो प्रारंभिक परीक्षा है वो उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के द्वारा आयोजित कराई गई थी। यह परीक्षा जो है 411 पदों के लिए आयोजित कराई गई थी दो पालियों में। यह परीक्षा जब संपन्न हुई तो परीक्षा के बाद विभिन्न जनों जगहों से यह खबर आने लगी कि यह पेपर जो है इसका जीएस और हिंदी के प्रश्न पत्र पहले से ही आउट हो चुके थे, जिसको लेकर के अभ्यर्थियों के द्वारा विभिन्न जगहों पर प्रदर्शन किए गए और इसको लेकर के जो है विभिन्न प्रकार के साक्ष्य प्रस्तुत किए गए, जिसमें आपके सोशल मीडिया के साक्ष्य दिए गए, जिसमें परीक्षा प्रारंभ होने से पहले ही विभिन्न सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे ये दिखाया गया कि वो प्रश्न पत्र वहाँ पर उपलब्ध थे या उसमें जो प्रश्न पूछे गए थे अधिकांश प्रश्न उस सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे उपलब्ध थे। तो इन सभी को लेकर के छात्रों के द्वारा आयोग से यह मांग की गई कि इसकी जांच की जाए और इस पेपर को कैंसिल किया जाए। पहले दिन तो आयोग ने यह बताया कि परीक्षा जो है पूरी तरीके से पारदर्शी तरीके से संपन्न हुई है, परंतु जब छात्रों का विरोध बढ़ता गया तो कह सकते हैं कि आयोग ने इसका संज्ञान लिया और फिर इसकी जांच कराने के लिए वह आगे बढ़ा और उसने एक आंतरिक कमेटी गठन के गठन करने की बात कही और उसने कहा कि हम एसटीएफ के द्वारा इसकी जांच कराएंगे। परंतु इसको लेकर लगातार छात्रों के द्वारा विभिन्न सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के जरिए इस मुद्दे को उठाया जा रहा है और लगातार यह मांग की जा रही है कि यह परीक्षा जो है रद्द कराई जाए और दोबारा से कराई जाए। क्योंकि यदि आप देखें कि समीक्षा अधिकारी की परीक्षा काफ़ी समय बाद हो रही है और इतनी बड़ी वैकेंसी जो है समीक्षा अधिकारी की पिछले कई वर्षों में नहीं निकली है 411 पदों के लिए। और यदि आप अभ्यर्थियों की संख्या को देखें तो करीब 10 लाख से अधिक छात्रों ने इसका फॉर्म सबमिट किया था और आयोग के अनुसार ही जो है लगभग 6 लाख लोगों ने इस परीक्षा में अपीयर हुए थे या इस परीक्षा को दिया था। तो बहुत बड़ी संख्या जो है इस परीक्षा को दी है। यदि यह परीक्षा कह सकते हैं, यदि जैसा छात्रों के द्वारा कहा जा रहा है कि यह पेपर आउट हुआ है, तो यदि आउट हुआ है तो जो छात्र काफ़ी मेहनत से तैयारी कर रहे थे और जिनको इस परीक्षा से काफ़ी उम्मीदें थीं, वह यह जो पूरा प्रकरण है उनकी उम्मीदों पर एक प्रकार से कह सकते हैं कुठाराघात करता है और उनके सपनों पर कुठाराघात करता है। तो होना यह चाहिए कि प्रशासन को इसको संज्ञान में लेते हुए इस पर जो उचित कार्रवाई है वो करना चाहिए। जो छात्रों के द्वारा डिमांड की जा रही है, जो मांग की जा रही है, उसे सुनना चाहिए। परंतु देखिए हो क्या रहा है कि कई जगह से ऐसी खबर आई, जैसे कि जिस दिन आपका परीक्षा संपन्न हुआ ग्यारह फरवरी को, उसी दिन कई जगहों से आपकी न्यूज़ आने लगी कि पेपर आउट हुआ है। इसको लेकर विभिन्न जगहों से प्रदर्शन किए गए। जैसे एक वीडियो वायरल हुआ था आपका गाजीपुर का, जहाँ पे कुछ छात्रों ने जो है इसको लेकर के विरोध किया था। अब हुआ क्या कि गाजीपुर का जो प्रशासन है, गाजीपुर की जो डीएम है, जो वीडियो में जो छात्र दिख रहे थे, उन छात्रों पे ही जो है क्या कर दिया है, एफआईआर दर्ज करा दिया है। अब आप ऐसे सोचिए कि ये तो वैसा ही हो गया ना कि जो पीड़ित पक्ष है, आपने उस पीड़ित पक्ष पे ही कार्रवाई कर दी। होना क्या चाहिए था, यदि छात्रों ने यह डिमांड की या छात्रों के द्वारा यह आरोप लगाया गया कि हाँ प्रश्न पत्र आउट है, तो आप उसकी जाँच कराते। जाँच कराने के बाद जो भी चीजें समझ में आती आप बताते, परंतु आपने ऐसा नहीं किया। आपने उन छात्रों पे ही क्या किया, दमनात्मक कार्रवाई कर दी। अभी आप देखें, कुछ दिन पहले ही संसद के द्वारा जो है नकल विरोधी कानून पर राष्ट्रपति की मुहर लगाई गई है। यह जो कानून है, देखिए इस कानून का ना, जो नाम क्या है, लोक परीक्षा अनुचित साधनों का निवारण विधेयक 2024। इसको राष्ट्रपति ने मंजूरी दी और यह अधिनियम बन गया। यह लाया किस लिए गया है कि भर्ती परीक्षाओं में नकल पर सख्ती का कानून लागू हो, इसके लिए। और इसमें इस कानून का मकसद सरकारी प्रवेश व भर्ती परीक्षाओं में पारदर्शिता, निष्पक्षता व विश्वसनीयता लाना है। परीक्षा में सेवा प्रदाता की गड़बड़ी पर अब तीन साल से लेकर के दस साल तक की सजा और एक करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया जाएगा। कानून के तहत सभी अपराध संज्ञेय और गैर जमानती होंगे। अब आप सोचिए, ये जो कानून लाया गया है ये नकल को रोकने के लिए लाया गया है, या जो नकल माफिया हैं, जो पेपर आउट कराते हैं, इस प्रकार की कार्रवाइयाँ मतलब गतिविधियां करवाते हैं, उन पर नकेल कसने के लिए। अब जो छात्र हैं, यदि छात्रों के द्वारा इस तरह के मामले उठाए ही नहीं जाएँगे तो ये जो नकल माफिया हैं पकड़े कैसे जाएँगे? यदि किसी परीक्षा में लोगों के द्वारा यह बताया ही नहीं जाएगा कि हाँ इस परीक्षा में गड़बड़ी हुई है, तो आप जाँच किस बात की करेंगे? तो प्रशासन को तो ये करना चाहिए ना कि यदि छात्रों ने कुछ मुद्दे उठाए हैं तो आप उनकी जाँच करते। आपने वो नहीं किया, आपने उल्टा उन्हीं के ऊपर दमनात्मक कार्रवाई करते हुए क्या कर दिया, उन पे केस कर दिया। इसी प्रकार का केस जो है एक पहले भी किया गया है। अब इससे होगा क्या, इससे जो नकल माफिया हैं उन पे नकेल तो लगेगी नहीं, नकल माफिया जो है और आराम से नकल कराएँगे, क्योंकि होगा क्या कि जो छात्र हैं वो डर के मारा इस तरह की बातें उठाएँगे ही नहीं, वो सोशल मीडिया या मीडिया के सामने आएँगे ही नहीं अपनी बात को लेकर के कि हाँ कोई पेपर आउट हुआ है। जब कोई पेपर आउट होने की ऐसी चर्चा ही नहीं होगी तो कोई कार्रवाई ही नहीं होगी। तो इसलिए प्रशासन को इस पर सोचना चाहिए कि आपको कार्रवाई किस पे करनी चाहिए। यदि आप किसी छात्र पर मुकदमा दर्ज करते हैं तो आप सोचिए उस छात्र का पूरा कैरियर और एक तरीके से उसका जीवन आपने तबाह कर दिया। जो डीएम साहिबा गाजीपुर की हैं, आप सोचिए ये भी इसी प्रकार की प्रतियोगी परीक्षा को पास करके ही डीएम बनी होंगी, तो उन्हें उन छात्रों की संवेदनाओं, उन छात्रों के संघर्ष और भावनाओं को समझना चाहिए कि छात्र जीवन में कितनी चुनौतियाँ होती हैं, कितना तनाव होता है, किसी परीक्षा से छात्रों को कितनी उम्मीदें होती हैं। तो इस पहलू को नजर नज़रअंदाज करते हुए डीएम साहिबा ने क्या किया, यहाँ पे कार्रवाई कर दी।
तो देखिए, लगातार जो छात्र डिमांड कर रहे हैं और आप देखेंगे जैसे दैनिक जागरण में भी कहा कि जो छात्र हैं वो लगातार सोशल मीडिया पर अभियान चला रहे हैं कि इस पेपर को कैंसिल किया जाए, क्योंकि ये एक कोई छोटी मोटी भर्ती नहीं थी। 411 पद उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के द्वारा 411 पदों की भर्ती निकालना, जो इसकी तैयारी कर रहे हैं, पीसीएस या आरओ की तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए एक बहुत बड़ी संख्या होती है। 411 पदों की जो है समीक्षाधिकारी का आप पिछले कई सालों में देखेंगे तो इतनी बड़ी भर्ती जो है समीक्षाधिकारी की नहीं आई है, काफ़ी समय के बाद आई है। और ये परीक्षा भी यदि विभिन्न कारणों से इस प्रकार की गतिविधियों में संलिप्त हो जाती है तो आप सोचिए जो छात्र लगातार इसके लिए तैयारी कर रहे हैं, कितने वर्षों उन्होंने खपा दिए हैं यहाँ पे रह करके, उनके साथ कितनी नाइंसाफ़ी होगी। तो प्रशासन को, उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग को इन चीज़ों पर विचार करते हुए छात्रों की बातों को सुनना चाहिए और छात्रों के हित में फैसला लेना चाहिए, जिससे कि छात्रों का विश्वास जो है इस पर बना रहे कि हाँ आयोग जो है पारदर्शी तरीके से और सही तरीके से परीक्षा कराता है और यदि हम मेहनत करके एग्जाम देंगे तो हमारा सिलेक्शन होगा। इस ये जो कह सकते हैं इसको बनाए रखने की जो जिम्मेदारी है वो आयोग की है कि छात्रों के अंदर आयोग पर यह विश्वास बना रहे कि आयोग जो है सही तरीके से एग्जाम करा रहा है, यदि हम मेहनत करेंगे तो हमारा सिलेक्शन होगा। और आप देखेंगे लगातार छात्रों के द्वारा जो है विभिन्न सोशल मीडिया के माध्यम से इस चीज़ को उठाया जा रहा है और प्रशासन को इस पर विचार अवश्य करना चाहिए। तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।